Hello friends, good morning all of you. स्वागत करता हूं आपका अपने परिवार innovationwifistudy में। तो आशा करता हूं आप बढ़िया होंगे और आपकी तैयारी भी बढ़िया चल रही होगी। तो जैसा कि आप सभी को पता है, भी हमारी डेली क्लास रहती है सुबह नौ बजे, जिसमें हम राजस्थान पटवारी के लिए science के ट्वेंटी क्वेश्चन कवर करते हैं। तो जितने भी फ्रेंड्स क्लास को देख रहे हैं, जिसने भी क्लास को लाइक नहीं किया है तो क्लास को लाइक कर दीजिएगा। शेयर नहीं किया अपने दोस्तों के पास तो एक बार क्लास को शेयर कर दें ताकि सभी दोस्तों को क्लास का लाभ मिल सके। चैनल पे नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लेना, पास मिल के बेल आइकन को प्रेस कर लेना ताकि न्यू अपडेट आपको टाइम टू टाइम मिलती रहे। चलिए फ्रेंड्स, फर्स्ट नंबर क्वेश्चन देखिएगा आपके सामने है। क्वेश्चन है, मानव शरीर के किस अंग की हड्डी सबसे लंबी होती है? मानव शरीर के किस अंग की हड्डी सबसे लंबी होती है? जांघ, रिबकेज, भुजा, मेरुदंड। तो फर्स्ट नंबर क्वेश्चन में आपका राइट आंसर होगा वो हो जाएगा जांघ, यानी ए ऑप्शन आपका यहाँ पे राइट आंसर होगा। सेकंड क्वेश्चन देखिए आपके सामने है, मनुष्य में कुल कितनी हड्डियां होती हैं? दो सौ दो, दो सौ, दो सौ छः, दो सौ बारह। तो मनुष्य में टोटल जो हड्डियों की संख्या होती है वो दो सौ छः होती है, यानी सी ऑप्शन आपका यहाँ पे राइट आंसर होगा। तीन नंबर क्वेश्चन देखिएगा आपके सामने है, मनुष्य की खोपड़ी में कितनी अस्थियां होती हैं? तीस, बत्तीस, चौंतीस, आठ। तो मनुष्य की खोपड़ी में अस्थियों की संख्या आठ होती है, यानी डी ऑप्शन आपका यहाँ पे राइट आंसर होगा। अगला क्वेश्चन देखिए, चार नंबर क्वेश्चन आपके सामने है। क्वेश्चन है, शरीर की सर्वाधिक प्रबल अस्थि होती है। शरीर की सर्वाधिक प्रबल अस्थि होती है भुजा में, जबड़े में, गर्दन में, जांघ में। तो चार नंबर क्वेश्चन में आपका राइट आंसर होगा वो हो जाएगा जबड़े में, यानी बी ऑप्शन आपका यहाँ पे राइट आंसर होगा। शरीर में सर्वाधिक जो प्रबल अस्थि होती है वो जबड़े में होती है। अगला क्वेश्चन देखिए, फाइव नंबर क्वेश्चन आपके सामने है। क्वेश्चन है, मनुष्य के शरीर में पैर की हड्डी है, ठोस होती है, किलक होती है, खोखली होती है या फिर सरंध्री होती है। तो फाइव नंबर क्वेश्चन में आपका जो राइट आंसर होगा वो हो जाएगा यानी सरंधी होती है। डी ऑप्शन आपका यहाँ पे राइट आंसर होगा। मनुष्य के शरीर में पैर की हड्डी होती है तो सरंध्री होती है, ठीक है। अगला क्वेश्चन देखिए, छह नंबर क्वेश्चन आपके सामने है। क्वेश्चन है, टीबिया नामक हड्डी किसमें पाई जाती है? टीबिया नामक हड्डी किसमें पाई जाती है? टांग, मुंह, भुजा, खोपड़ी। तो छह नंबर क्वेश्चन में आपका राइट आंसर होगा टीबिया नामक जो हड्डी है वो टांग में पाई जाती है, यानी ए ऑप्शन आपका यहाँ पे राइट आंसर होगा। अगला क्वेश्चन देखिए, सात नंबर क्वेश्चन आपके सामने है, मनुष्य के जीवन काल में कितने दांत दो बार विकसित होते हैं? मनुष्य के जीवन काल में कितने दांत दो बार विकसित होते हैं? तो बारह, अट्ठाईस, बीस, चार। तो सात नंबर क्वेश्चन में आपका राइट आंसर होगा मनुष्य के जीवन काल में बीस दांत है वो दो बार विकसित होते हैं, यानी सी ऑप्शन आपका यहाँ पे राइट आंसर होगा। एक आपकी इंक्वायरी के लिए बता दूं, अगर किसी भी दोस्त को पीडीएफ चाहिए तो पीडीएफ मैं टेलीग्राम ग्रुप पे अपलोड कर रहा हूं और टेलीग्राम ग्रुप का लिंक मैंने आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दिया है, ठीक है ना। तो वहां से जाकर के टेलीग्राम ग्रुप को ज्वाइन कर लीजिएगा, प्रत्येक क्लास की पीडीएफ आपको टेलीग्राम ग्रुप पे ही मिलेगी, ठीक है ना। अगला क्वेश्चन देखिएगा, आठ नंबर क्वेश्चन आपके सामने है। क्वेश्चन है मनुष्य के शरीर में पसलियों के कितने जोड़े होते हैं? मनुष्य के शरीर में पसलियों के कितने जोड़े होते हैं? दस, बारह, चौदह, ग्यारह। तो आठ नंबर क्वेश्चन में आपका राइट आंसर होगा वो हो जाएगा, अब मनुष्य के जो शरीर में पसलियों के संख्या पसलियों के जोड़े होते हैं वो बारह होते हैं। बी ऑप्शन आपका यहाँ पे राइट आंसर होगा। अगला क्वेश्चन देखिएगा, नौ नंबर क्वेश्चन आपके सामने है। नवजात शिशु में हड्डियों की संख्या लगभग होती है। नवजात शिशु में हड्डियों की संख्या लगभग कितनी होती है? तीन सौ, तीन सौ पचास, दो सौ छः, दो सौ। तो नौ नंबर क्वेश्चन में आपका राइट आंसर होगा वो हो जाएगा नवजात शिशु में हड्डियों की संख्या तीन सौ होती है। ए ऑप्शन आपका यहाँ पे राइट आंसर होगा। अगला क्वेश्चन देखिएगा, दस नंबर क्वेश्चन आपके सामने है। क्वेश्चन है मानव शरीर में पाचन का अधिकांश भाग किस अंग में संपन्न होता है? मानव शरीर में पाचन का अधिकांश भाग किस अंग में संपन्न होता है? बड़ी आंत में, आमाशय में, छोटी आंत में, पेनक्रियास में। तो दस नंबर क्वेश्चन में आपका राइट आंसर होगा वो हो जाएगा छोटी आंत में, यानी सी ऑप्शन आपका यहाँ पे राइट आंसर होगा। मानव शरीर में पाचन का अधिकांश भाग किस अंग में संपन्न होता है? तो छोटी आंत आपका यहाँ पे राइट आंसर होगा। अगला क्वेश्चन देखिए, ग्यारह नंबर क्वेश्चन आपके सामने है। क्वेश्चन है कलाई की हड्डियों को किस नाम से जाना जाता है? कलाई की हड्डियों को किस नाम से जाना जाता है? ऑप्शंस आपके सामने है, मेटाकार्पल्स, टार्लस, कार्पल्स, मेटाटार्लस। तो ग्यारह नंबर क्वेश्चन में आपका जो राइट आंसर होगा वो हो जाएगा मेटाकार्पल्स, यानी ए ऑप्शन आपका यहाँ पे राइट आंसर होगा। कलाई की जो हड्डियां होती है उसे हम मेटाकार्पल्स के नाम से जानते हैं। बारह नंबर क्वेश्चन देखिएगा आपके सामने है, आनन कंकाल कितनी हड्डियों से बना होता है? आनन कंकाल कितनी हड्डियों से बना होता है? पंद्रह, अठारह, चौदह, चौबीस। तो बारह नंबर क्वेश्चन में आपका राइट आंसर होगा वो हो जाएगा चौदह, यानी सी ऑप्शन आपका यहाँ पे राइट आंसर होगा। आनन कंकाल कितनी हड्डियों से बना होता है? तो चौदह हड्डियों से बना होता है। अगला क्वेश्चन देखिएगा, तेरह नंबर क्वेश्चन आपके सामने है। क्वेश्चन है मानव शरीर में सबसे लंबी अस्थि कौन सी है? मानव शरीर में सबसे लंबी अस्थि कौन सी है? रेडियम, फीमर, टीबिया, ह्यूमरस।
तो तेरह नंबर क्वेश्चन में आपका राइट आंसर होगा मानव शरीर में सबसे लंबी जो अस्थि होती है वो आपका राइट आंसर होगा फीमर जांग में होती है, यानी बी ऑप्शन आपका यहाँ पे राइट आंसर होगा। चौदह नंबर क्वेश्चन देखिएगा आपके सामने है, लिगामेंट जोड़ता है पेशी को पेशी से, अस्थि को अस्थि से, अस्थि को पेशी से या फिर पेशी को उपास्थि से। तो लिगामेंट है वो जोड़ता है, आपका राइट आंसर होगा अस्थि को अस्थि से, यानी बी ऑप्शन आपका यहाँ पे राइट आंसर होगा। अगला क्वेश्चन देखिएगा, पंद्रह नंबर क्वेश्चन आपके सामने है। क्वेश्चन है कठोर व्यायाम के समय पेशियों में बनता है। कठोर व्यायाम के समय पेशियों में बनता है पायरुविक अम्ल से लैक्टिक अम्ल, ग्लूकोज से ग्लाइकोजन, वसा से प्रोटीन, ग्लूकोज से प्रोटीन। तो पंद्रह नंबर क्वेश्चन में आपका राइट आंसर होगा वो हो जाएगा पायरुविक अम्ल से लैक्टिक अम्ल बनता है, यानी ए ऑप्शन आपका यहाँ पे राइट आंसर होगा, पायरुविक अम्ल से लैक्टिक अम्ल बनता है। साथ साथ में क्लास को लाइक करते रहें, जिसने भी क्लास को लाइक नहीं किया तो क्लास को लाइक कर दीजिएगा, शेयर नहीं किया अपने दोस्तों के पास तो एक बार क्लास को शेयर कर देना ताकि सभी दोस्तों को क्लास का लाभ मिल सके। जितने भी आपके पास फेसबुक ग्रुप है, व्हाट्सएप ग्रुप है, उन सभी पे एक बार क्लास को शेयर कर देना ताकि सभी दोस्तों को क्लास का लाभ मिल सके। और एक आपसे छोटी सी रिक्वेस्ट रहेगी, अगर आप चैनल पे नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लेना, पास में लगे बेल आइकन को प्रेस कर लेना ताकि न्यू अपडेट आपको टाइम टू टाइम मिलती रहे। सोलह नंबर क्वेश्चन देखिएगा आपके सामने है, अस्थि को पेशी से जोड़ने वाली संरचना है। अस्थि को पेशी से जोड़ने वाली रचना है स्नायु, कंडरा, उपास्थि, इनमें से कोई नहीं। तो सोलह नंबर क्वेश्चन में आपका राइट आंसर होगा वो हो जाएगा कंडरा, यानी बी ऑप्शन आपका यहाँ पे राइट आंसर होगा। अस्थि को पेशी से जोड़ने वाली रचना कौन सी है? तो आपका राइट आंसर होगा कंडरा। सत्रह नंबर क्वेश्चन देखिएगा आपके सामने है, रेखित पेशी तंतुओं के रेखित पेशी तंतुओं का प्रमुख प्रोटीन्स है मायोसिन व एक्टिन, मायोसिन व ट्रोपोनिन, एक्टिन व ट्रो, ट्रोपोमायोसिन, एक्टिन व ट्रोपोनिन। तो सत्रह नंबर क्वेश्चन में आपका राइट आंसर होगा रेखित पेशी तंतुओं का प्रमुख प्रोटीन्स है, तो वो आपका राइट आंसर होगा मायोसिन व एक्टिन, यानी ए ऑप्शन आपका यहाँ पे राइट आंसर होगा। अगला क्वेश्चन देखिएगा, अठारह नंबर क्वेश्चन आपके सामने है। क्वेश्चन है स्तनियों में बाह्य कंकाल का उदाहरण क्या है? स्तनियों में बाह्य कंकाल का उदाहरण क्या है? त्वचा, हाथ व पैर, कशेरुक दंड, नाखून, बाल व खुर। तो 18 नंबर क्वेश्चन में आपका राइट आंसर होगा नाखून, बाल व खुर, यानी डी ऑप्शन आपका यहाँ पे राइट आंसर होगा। स्तनियों में बाह्य कंकाल का एग्जाम्पल क्या है? तो नाखून, बाल और खुर है वो बाह्य कंकाल का उदाहरण है। 19 नंबर क्वेश्चन देखिएगा आपके सामने है। क्वेश्चन है, हेवर्सियन नलिकाएं और तंत्र कहाँ पाए जाते हैं? हेवर्सियन नलिकाएं और जो तंत्र है वो कहाँ पाए जाते हैं? स्तनियों की अस्थियों में, कशेरुकियों की मेरुरज्जु में, स्तनियों के अंतःकरण में, उपास्थियों में। तो 19 नंबर क्वेश्चन में आपका जो राइट आंसर होगा वो हो जाएगा स्तनियों की अस्थियों में, यानी ए ऑप्शन आपका यहाँ पे राइट आंसर होगा। हेवर्सियन नलिकाएं और तंत्र कहाँ पाए जाते हैं? तो आपका राइट आंसर होगा स्तनियों की अस्थियों में। चलिएगा आज की क्लास का लास्ट क्वेश्चन देख लेते हैं। लास्ट क्वेश्चन आपके सामने है। क्वेश्चन है बीएम बीएमडी परीक्षण किसकी पहचान के लिए किया जाता है? बीएमडी परीक्षण है वो किसकी पहचान के लिए किया जाता है? मलेरिया को, डेंगू को, ऑस्टियोपोरोसिस को या फिर एड्स को। तो 20 नंबर क्वेश्चंस में आपका राइट आंसर होगा वो हो जाएगा ऑस्टियोपोरोसिस को, यानी सी ऑप्शन आपका यहाँ पे राइट आंसर होगा। बीएमडी परीक्षण है वो ऑस्टियोपोरोसिस की पहचान करने के लिए किया जाता है, तो जो सी ऑप्शन है वो आपका यहाँ पे राइट आंसर होगा, ऑस्टियोपोरोसिस। तो आशा करता हूँ फ्रेंड्स आज की क्लास में हमने 20 क्वेश्चन कवर किए हैं, सभी आपको समझ में आ गए होंगे। अगर फिर भी कोई भी क्वेश्चन में आपको डाउट लगती है तो मुझे कमेंट बॉक्स में कमेंट जरूर करें। जैसे ही नेक्स्ट क्लास होगी उस क्लास में आपके डाउट को क्लियर किया जाएगा। क्लास पसंद आई है तो दिल से लाइक कर देना और ज़्यादा से ज़्यादा अपने दोस्तों पास शेयर कर देना ताकि सभी दोस्तों को क्लास का लाभ मिल सके। चैनल पे नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लेना, पास में लगे बेल आइकन को प्रेस कर लेना ताकि न्यू अपडेट आपको टाइम टू टाइम मिलती रहे। तो आज की क्लास में इतना ही, मिलते हैं नेक्स्ट क्लास में, तब तक जय हिंद जय भारत।